मुश्कार आप देखे टेलि 99 और मैं चारे शुरुआत करेंगे दिन भर की बड़ी खबरों से प्रधान मंत्री मोदी आज जाएंगे जैपुर जी हाँ आपको बता दें कि प्रधान मंत्री मोदी एक दिवस्य दौरे पर आज जैपुर जाने वाले हैं वहाँ पर वो राजस्थान के लिए करीब 2100 करोड की लागत की परियोजनाओ का भी एलान करेंगे आपको बता दें कि इस दौरे में प्रधान मंत्री नरेंडर मोदी एक जन्द सभा रैली को भी संबोधित करेंगे और अनुमान जताया जा रहा है कि इस रैली में करीब 20,000,000 से जादा जन्दा पहुँचने वाली है 1337 पर 10 जुलाई को फिर से सुनवाई करेगा सुप्रीम को ने कहा है कि वो समलेंगिक सेक्स को अपराद मानने वाले अपनी भारतिय दंड सभारा 1337 पर फिर से सुनवाई करने वाला है उनका मानना है कि इस पर पुनर विचार होना चाहिए आपको बता दे कि चीफ जस्टिस दीपक मिश्रा की अधिक्ष्टा में बैटने वाला ये पैनल 137 पर 10 जुलाई से फिर से सुनवाई करने वाला है मलेशिया के प्रधान मंतरी ने जाकिर नाइक को भारत धेशने से किया इनकार उनका ये कहना है कि जाकिर नाइक ने अभी तक ऐसा कोई भी काम नहीं किया है जिसकी वजह से उन्हें भारत भेजा जाए या मलेशिया से निकाला जाए कॉर्डिफ में हो रहे इस मैच में इंगलेंड ने भारत को करीब 5 विकेट से हरा दिया है जिसके बाद में T20 सीरीज में दोनों ही टीमें एक-एक के बराबर पर आ गई है आपको बता दे कि 20 ओवरों के इस मैच में भारत ने 5 विकेट खोरकर 138 रन बनाये थे अब बात करनें Entertainment जगत की Sunny Lion की बायॉपिक का ट्रेलर हो गया है रिलीस आपको बता दे कि Sunny Lion की जिंदेगी पर बन रही फिल्म करण जी द्ञान ध़ंटीक ट्रेलर रिलीस हो चुका आपको बताते कि इस फिल्म में सनील और खुद आक्ट करती नजर आएंगी ये फिल्म 16 जुलाई को रिलीस होने वाली है बागी और खबरों के लिए आप सब्सक्राइब करें दिली 99